कल रिलीज हुई अजे की फिल्म ताना जी दानसंग वारियर पहले दिन से ही आडियन्स का भरपूर प्यार खासिल कर रही है और जिन फान्स को अजे को अक्शन रूप में देखने की चाहती उन के लिए फिल्म तो बोनस साबित हो रही है आपको बता दे कि अजे स्पीर डामा फिल्म में वीर निडर और माराथा योदा ताना जी मालू सरे के रोल में है और एक वारियर होने की वज़े से अजे ने बेहत ही खतरनाक और हैर तंगे सीन भी शूट किये अब उसमें चाहे तलबार चलाना हो या फिर खोड़े पर बैट कर दुश्मनों के चक्के छुडाना हो इन सभी को अजे ने कितने दमदार और बहतिनी तरह से स्क्रीन पर पेश किया इस बाग कि गवाही तो अब तक फिल्म देख चुके लोग दे ही नहीं है लेकिन क्या जानते हैं कि डेदली और डेरिंग अक्शन सीन करने वाले अजे फिल्म के एक सीन से बेहद ही खबर आ गए थे नहीं ना चलिए इस राज से परदा हम उठाते हैं जिसमर उने बताया कि कैसे महराश्की सन्धन वैली का सीन शूट चूट किया गया उन्होंने बताया कि फिल्म के सेट पर सन्धन वैली को रे-क्रेateur किया गया इस सीन को शूट करना काफी चालेंजyss से भरा था और यही वो सीन था जिसने अजे के पसी ने छुड़ा दिये बॉस भाई मानना पड़ेगा एक अच्छा आक्टर होना लोहे को आपकार देने जैसा ही होता है वेल इस फिल्म को ओडिन से काफी हद तक positive response मिल रहे हैं जिससे देखका लगता है कि आने वाले कुछ दिनों में ताना जी अच्छी कमाई भी करके लेगी